हेलो स्टूडेंट, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। प्रीवियस लेक्चर में एज होमवर्क दिया था मैंने आपको, ठीक है? तो देखो यहाँ पर कैसे करते हैं। याद रखा है इन फिगर 12.27, मतलब ये जो फिगर है हमारे पास 12.27 है आपके एनसीईआरटी बुक का। अब यहाँ पर रखा है A B, A B and C D are the two diameter, मतलब A B and C D जो दोनों क्या है डायमीटर ऑफ द सर्कल दे रखा है, और ये हमारे पास सेंटर है, ठीक है, विद सेंटर हो परपेंडिकुलर टू ईच अदर, मतलब ये आपस में क्या है परपेंडिकुलर है, क्लियर है। अब यहाँ पर दे रखा है each other, OD is a diameter of smaller circle, OD जो है diameter of the smaller circle, जो ये स्मॉलर सर्कल है ये इसका क्या काम कर रहा है डायमीटर का काम कर रहा है, क्लियर है। इफ ओ ए, ओ ए कितना हमारे पास सेवन सेंटीमीटर, ओ ए कितना है सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है। Find the area of the shaded region, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा स्टूडेंट, तो देखने से लग रहा है यहाँ पर, तो देखो area of shaded region, area of shaded region, देखो एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो होगा, ठीक है, एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो होगा area of this one circle, ठीक है, area of circle with diameter DO, ठीक है, एरिया ऑफ सर्कल लिख लेंगे, area of circle, area of circle, ठीक है, प्लस, अब यहाँ पर ध्यान दो स्टूडेंट, इसका हम एरिया कैसे निकालेंगे, जिससे मतलब ये हमारे पास पोर्शन है, जैसे ये, तो ये देखो ये सेमी सर्कल दिख रहा है आपको, ये ध्यान देना, ये पूरा क्या है सेमी सर्कल है, दिस वन सेमी सर्कल है, ये हमारे पास सेमी सर्कल है। तो हमें कौन सा पोर्शन फाइंड आउट करना है, हमें पोर्शन ये वाला फाइंड आउट करना है, ये वाला जो पोर्शन है इसका हमें, ये हमें शेडेड पोर्शन फाइंड आउट करना है। इतनी बात समझ में आ रही है। तो हमें क्या काम करना होगा, इस ट्रायंगल को बाहर निकाल सकते हैं। तो सेमी सर्कल में से हम इस ट्रायंगल को अगर बाहर निकाल लेते हैं, मतलब दिस वन ट्रायंगल, पूरे सेमी सर्कल से इस ट्रायंगल को अगर हम बाहर निकाल लेते हैं तो हमारा एरिया आ सकता है। इतनी बात समझ में, शेडेड रीजन आ सकता है। तो क्या काम करेंगे, एरिया ऑफ सेमी सर्कल, और ये हमारे पास क्या है सेमी सर्कल है, ये पूरा कितना है सेमी सर्कल है, सेमी सर्कल है, क्लियर है। क्यों, क्योंकि ये डायमीटर है, डायमीटर, ठीक है, डायमीटर। अब यहाँ पे देखो तो क्या होगा, area of circle plus area of, area of semi circle, area of semi circle, semi circle minus area of triangle, area of triangle Area of triangle A B C A B C ठीक है? Area of triangle A B C clear है? इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट क्लियर है? आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया। अब यहाँ पर एरिया ऑफ़ सर्कल अब देखो यहाँ पर जो ओ अब यहाँ पर देखो ओ ए ओ ए है, देखो हमारे पास जो ओ ए दे रखा था, ये सेवन सेंटीमीटर दे रखा है सेवन सेंटीमीटर तो ये भी देखो, ये भी डायमीटर है, ये भी डायमीटर तो ये भी सेवन सेवन सेंटीमीटर होगा। इसका मतलब ये छोटे सर्कल के लिए डायमीटर का काम कर रहा है। तो देखो डी ओ डी ओ क्या है? सेवन सेंटीमीटर तो इस सर्कल का रेडियस जो हो जाएगा, ये आर वन जो हो जाएगा तो आर वन इक्वल टू क्या होगा? डी ओ का हाफ़ होगा। तो मतलब आर वन जो होगा हमारे पास सेवन बाई टू हो जाएगा, ठीक है? तो रेडियस अब देखो यहाँ पर एरिया ऑफ़ सर्कल कितना हो जाएगा? पाई पाई आर वन का स्क्वायर क्लियर है plus area of semi circle अब इसके लिए हम देखो डायमीटर जो मानेंगे तो देखो इसका रेडियस हम क्या मान लेते हैं? Are to मान लेते हैं, ठीक है? Are to clear तो are to क्या हमारे पास? मतलब ओ ए क्या है हमारे पास? रेडियस का काम कर रहा है। ये क्या हो जाएगा? पाई are to का स्क्वायर बाई टू होगा। क्लियर क्यों? ऐसा हमने क्यों किया? यहाँ पर हमने इसलिए ऐसा किया है क्योंकि जो बड़ा सर्कल है, उसका रेडियस हमने are to मान लिया और इसको हमने क्या मान लिया? सेवन मान लिया। क्लियर है? Minus area of triangle area of triangle क्या हो जाएगा हमारे पास? ए बी सी तो one by two one by two base into height इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट क्लियर है? अब यहाँ पे देखो सिस्टमेटिक वे में सॉल्व कर लेते हैं स्टूडेंट तो area of triangle pi r one का स्क्वायर तो मतलब पाई पाई कितना होगा? ट्वेंटी टू बाई सेवन मतलब कुछ नहीं दे रखा मतलब twenty two by seven use कर सकते हैं twenty two by seven radius कितना हमारे पास? आर वन मतलब सेवन बाई टू का स्क्वायर क्लियर है? अब देखो दूसरा हमारे पास सर्कल है पाई आर देखो सेमी सर्कल का हाफ़ हो जाता है वन बाई टू पाई और are to हमारे पास कितना है स्टूडेंट are to हमारे पास सेवन है सेवन का स्क्वायर क्लियर है? माइनस एरिया ऑफ़ सर्कल मतलब एरिया ऑफ़ ट्रायंगल अब यहाँ पर देखो, ये जो दे रखा है हमारे पास, ध्यान देना, ये दोनों परपेंडिकुलर है। तो ये अगर मान लो बेस है, ये हमारे पास अगर मान लो बेस है तो ये क्या है? परपेंडिकुलर होगा। क्लियर है? तो क्या होगा? बेस क्या काम कर रहा है? बी ए बी ए क्या है हमारे पास? बी ए बेस है और परपेंडिकुलर क्या है? ओ सी है। क्यों? क्योंकि ये हमारे पास म्यूचुअली परपेंडिकुलर दे रखा है। ये क्या दे रखा है? परपेंडिकुलर टू ईच अदर ठीक है? तो ट्वेंटी टू बाई सेवन और ये क्या हो जाएगा? Seven by two into seven by two plus इसको ब्रैकेट में कर लेते हैं सबको। वन बाई टू पाई कितना होगा? Twenty seven by twenty two by seven होगा। क्लियर है? Twenty two by seven into seven into seven minus one by two और ये कितना हो जाएगा? बी ए कितना है? फोर्टीन है और ये कितना है? सेवन है। इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट क्लियर है? आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ रहा है। तो अब यहाँ पर देखो ध्यान से तो ये आ जाएगा एक सेवन से एक सेवन गया। अब देखो, इसको कट कर देते हैं।
और ये एक टू से ये इलेवन टाइम में गया तो क्या हो जाएगा? Eleven into seven divide by two plus, अब देखो एक सेवन से एक सेवन गया और ये इलेवन टाइम में गया तो ये कितना इलेवन इंटू सेवन आ गया। अब ये देखो टू सेवन टाइम में गया तो ये फोर्टी नाइन हो गया, माइनस माइनस फोर्टी नाइन हो गया। क्लियर है स्टूडेंट, इतनी बात समझ में आ रही है? तो ये आ गया सेवेंटी सेवन बाई टू और ये आ गया seventy seven minus forty nine. Clear है, इतनी बात समझ में आ रही है? तो अब ये देखो seventy seven, seventy seven divide by two और ये देखो seventy seven minus forty nine कितना होगा, seventy seven minus forty nine, तो ये आ जाएगा हमारा ट्वेंटी एट आ जाएगा, ट्वेंटी एट आ जाएगा। क्लियर है स्टूडेंट, इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो ये देखो सेवेंटी सेवन बाई टू करेंगे तो कितना थर्टी एट पॉइंट फाइव आएगा, thirty eight point five. Clear है, थर्टी एट पॉइंट फाइव और ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट आ जाएगा। अब देखो thirty eight point five point twenty eight कितना आ जाएगा, sixty six point five centimetre square आ जाएगा। क्लियर है, sixty six point five centimetre square. तो ये देखो फाइनली हमारे पास आंसर आ गया। क्लियर है स्टूडेंट, इतनी बात समझ में आ रही है? तो हम फाइनली लिख सकते हैं therefore area of the shaded region, therefore, therefore area of the, area of the, area of the shaded region, shaded region is 66.5 centimetre square. Clear है, इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? तो लास्ट में एक स्टेटमेंट लिख देंगे, therefore area of the shaded region is 66.5 centimetre square. Clear है, इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? क्लियर है? तो ठीक है स्टूडेंट, आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं स्टूडेंट। तो देखो स्टूडेंट टेंथ क्वेश्चन में क्या दे रखा है, the area of equilateral triangle, मतलब ये हमारे पास जो दे रखा है area equilateral triangle this one, ये हमारे पास जो दे रखा है ट्रायंगल, ये हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखा है। और इसका एरिया कितना है स्टूडेंट, एरिया हमारे पास जो दे रखा है एरिया इसका ये दे रखा हमारे पास one seven three two zero point five centimetre square दे रखा है। क्लियर है, इतनी बात समझ में आई? याद रखा with each vertex of the triangle as a centre, मतलब सारे वर्टेक्स जो काम कर रहा है इक्विलेटरल ट्रायंगल का एज ए सेंटर का काम कर रहा है, और तीन सर्कल दे रखा है, थ्री सर्कल। अब यहाँ पे रखा of a circle is drawn with the radius equal to half the length of the side of triangle, मतलब बेसिकली क्या है, जो रेडियस है सर्कल का वो क्या है, इस साइड के इक्विलेटरल ट्रायंगल के साइड का हाफ है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। Find the area of the shaded region, find the area of the shaded region. Shaded region का मतलब हमें ये वाला पोर्शन का एरिया बताना है, इतनी बात समझ में आ रही है, ठीक है। एंड रूट थ्री की वैल्यू दे रखी है, पाई की वैल्यू भी दे रखी है, रूट थ्री की भी वैल्यू दे रखी है। तो यहाँ पर देखो स्टूडेंट, जो ये शेडेड रीजन है, यहाँ पर ध्यान दो, इस शेडेड रीजन का एरिया आप खुद सोच सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं। तो क्या लिख देंगे, एरिया ऑफ शेडेड रीजन क्या होगा, देखो ध्यान से, area of shaded region, Area of shaded region, shaded region, shaded region क्या होगा? इक्विलेटरल ट्रायंगल के एरिया में से ये तीनों सेक्टर को माइनस कर लो, वन टू और थ्री, तीनों सेक्टर को अगर हम माइनस कर लेते हैं तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकल जाएगा। तो क्या हो जाएगा? Area of, area of, area of equilateral triangle, equilateral triangle minus area of, area of one sector, मतलब ये वाला सेक्टर और तीनों इक्वल होगा। Area of sector, area of one sector, one sector, और ऐसे कितने सेक्टर हैं हमारे पास? तीन है, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। इतनी बात समझ में आई? आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया एरिया ऑफ शेडेड रीजन कैसे निकालना होगा। हम क्या काम करेंगे, एरिया ऑफ शेडेड रीजन के लिए हमें क्या काम करना होगा, एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, इतनी बात समझ में आ रही है? Area of equilateral triangle minus three time area of each sector, one sector. Clear है? इतनी बात समझ में आ रही है? तो अब यहाँ पर देखो स्टूडेंट क्या काम करेंगे हम, तो यहाँ पर देखो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल तो दे रखा है स्टूडेंट, कितना दे रखा है? One seven three two zero point five दे रखा है, minus three. Area of each sector कितना हो जाएगा? ये अगर मान लो थीटा है, ये अगर मान लो थीटा है तो हमारे पास क्या हो जाएगा? Theta divide by three sixty into pi r का स्क्वायर। क्लियर है? बट हमें रेडियस नहीं पता है स्टूडेंट, ठीक है, रेडियस हमें नहीं पता तो हमें रेडियस कैलकुलेट करना पड़ेगा। और रेडियस हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? हम एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल के हेल्प से करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो रेडियस होगा वो साइड का हाफ है। इक्विलेटरल ट्रायंगल का अगर हम साइड अगर पता कर लें तो रेडियस हम बता सकते हैं। तो यहाँ पर देखो हमारे पास एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल से की हेल्प से हम निकाल सकते हैं। तो एक काम करेंगे स्टूडेंट, क्या दे रखा है? एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, यहाँ पर हम क्या काम करते हैं, इधर कैलकुलेशन कर लेते हैं, दिस वन, ठीक है। Area of, area of equilateral triangle, equilateral triangle कितना दे रखा हमारे पास? देखो स्टूडेंट कितना दे रखा हमारे पास, area of equilateral triangle one seven three two zero point five दे रखा है। वैसे एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होता कितना है? Root three by four side का स्क्वायर। क्लियर है? ये आइडेंटिटी तो सबको पता है student. Area of equilateral triangle क्या होता है? One by root three by four side का स्क्वायर। अब देखो रूट थ्री की वैल्यू गिवन है स्टूडेंट, कितनी है? One point seven three two zero five divide by four और साइड हमने क्या माना? ए मान लिया। सपोज़ करो इक्विलेटरल ट्रायंगल की साइड जो हमने माना ए मान लिया। तो ये आ जाएगा ए का स्क्वायर और ये आ जाएगा one seven three two zero point five. Clear है? तो एक काम करते हैं, हम पॉइंट रिमूव कर लेते हैं स्टूडेंट, ठीक है? यहाँ से अगर हम पॉइंट रिमूव करेंगे, ध्यान दीजिएगा, अगर मान लो यहाँ तक पॉइंट लाना चाहते हैं तो ये देखो one seven three two zero point five तो पॉइंट हम यहाँ पर ला दिए तो इसको हम किससे डिवाइड करना पड़ेगा? ठीक है, इसे फोर पॉइंट देखो, फोर पॉइंट आगे ज़ीरो शिफ्ट किया, वन टू थ्री फोर, मतलब फाइव के आगे पुट किया तो फोर पॉइंट मतलब डिवाइड बाई हम क्या कर सकते हैं, ठीक है, टेन थाउज़ेंड होगा। तो one seven three two zero point five. ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि ये और ये कैंसिल आउट होगा। क्योंकि अब यहाँ पर देखो ध्यान से स्टूडेंट, ये कैंसिल आउट हो सकता है कि नहीं, मतलब दिस वन और दिस वन कैंसिल आउट होगा। तो ए का square divide by four forty thousand, forty thousand, ठीक है, इक्वल टू वन हो गया। तो ए का square equal to forty thousand, तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, अंडर रूट में चला जाएगा, ये two hundred into two hundred आ जाएगा। क्लियर है? तो ए इक्वल टू कितना हो गया, टू हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। तो यहाँ पर दे रखा है, कंडीशन दे रखा है स्टूडेंट, जो हमारे पास रेडियस है हाफ़ ऑफ़ साइड है, यही तो बोल रखा है। देखो ये दे रखा है vertex of the triangle with center A, circle is drawn with the radius is equal to half of length of the side of the triangle। मतलब जो हमारे पास रेडियस है साइड का हाफ़ है, ठीक है, मतलब रेडियस इक्वल टू क्या होगा, ए बाई टू, और रेडियस इक्वल टू कितना, ए हमने कितना निकाला, 200 निकाला, 200 डिवाइड बाई टू, तो finally we will get 100 centimetre. तो मतलब रेडियस ऑफ़ द सर्कल कितना आ गया, 100 सेंटीमीटर आ गया। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? तो रेडियस देखो साइड हमारे पास 200 था तो रेडियस कितना आ गया, 100 आ गया, ठीक है। और ये हमारे पास एंगल कितना होगा स्टूडेंट, 60 डिग्री होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास पता है we know that equilateral triangle का ईच एंगल कितना होता है, 60 डिग्री होता है। क्लियर है? इतनी बात सबको समझ में आ रही है। अब यहाँ पर हम क्या काम करेंगे स्टूडेंट, अब देखो ध्यान से, अब डायरेक्ट हम फॉर्मूला पुट गए, जिससे मतलब एरिया ऑफ़ इक्विलेटरल ट्रायंगल निकालने की तो जरूरत है नहीं, हमें एरिया ऑफ़ वन सेक्टर का निकालने की जरूरत है, इंटू थ्री करके माइनस कर देंगे तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। तो बहुत आसान हो गया स्टूडेंट। तो देखो यहाँ पे इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। देखो यहाँ पर मैं इसको राउंड कर देता हूँ, मैं इसको देखो यहाँ पर कैलकुलेट कर लेते हैं स्टूडेंट, यहाँ पर से कैलकुलेट करते हैं। तो कितना दे रखा है हमारे पास, one seven three two zero point five minus three time. अब देखो थीटा कितना हमारे पास, थीटा हमारे पास सिक्सटी डिग्री है, ठीक है, थोड़ा सा और सही से लिख लेते हैं, सिक्सटी डिग्री।
Three into sixty degree divide by three sixty into pi हमारे पास कितना होगा? पाई हमारे पास कितना दे रखा है? थ्री पॉइंट वन फोर दे रखा है। Three point one four, three point one four, पाई को पाई में ही रहने दो, इंटू आर कितना है हमारे पास? आर हमारे पास हंड्रेड का स्क्वायर, हंड्रेड का स्क्वायर किया। क्लियर है? तो ये आ जाएगा, देखो थोड़ा सा शॉर्टेज है, one seven three two zero point five three. अब देखो एक जीरो से एक जीरो काटो और ये तुम्हारा सिक्स टाइम कट गया, तो ये आ जाएगा आपका three into one by six हो गया, और पाई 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 रहने दो अभी, और ये हंड्रेड का स्क्वायर है। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया। अब देखो थ्री से अब ये कितना हो जाएगा आपका, ये तुम्हारा कट जाएगा, टू टाइम में कट जाएगा। क्लियर है? तो ये आ जाएगा one seven one seven three two zero point five minus, देखो ये आ जाएगा वन बाई टू, और पाई की वैल्यू आप रिप्लेस कर देंगे three point one four, three point one four hundred into hundred. इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? क्लियर है? ठीक है, अब हम क्या काम करेंगे, तो one seven three two zero point five minus one by two, अब देखो पॉइंट रिमूव कर देंगे। ठीक है, यहाँ से हम पॉइंट रिमूव कर देंगे, डिवाइड बाई हंड्रेड हो जाएगा, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, एक हंड्रेड से एक हंड्रेड कैंसिल, तो कितना हो जाएगा one seven three two zero point five minus, अब ये कितना है वन, वन बाई टू है, तो three one four divide by two, और ये हंड्रेड इतना आ जाएगा। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है? तो इसको अगर हम डिवाइड करें one seven three two zero point five, अब इसको हम टू से कट करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन फिफ्टी सेवन आ जाएगा, वन फिफ्टी सेवन हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर है? अब इसमें से इसको माइनस करो तो हमारा कितना आ जाएगा, one six zero one six one minute one six two zero point five centimetre square आ जाएगा। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? क्लियर है? One six two zero, one six two zero point five centimetre square. Clear है? इतनी बात समझ में आ रही है? तो फाइनली हम कह सकते हैं स्टूडेंट, जो हमारा फाइनल आंसर आ गया ये आ गया एरिया ऑफ शेडेड रीजन जो होगा, मतलब दिस वन शेडेड रीजन, ठीक है, ये जो हमारा सेंटर में दे रखा है इसका जो शेडेड रीजन हो गया कितना आ गया, one six two zero point five centimetre square. Clear है? तो फाइनली हम लास्ट में लिख सकते हैं therefore, therefore, therefore area of the shaded region, therefore area, area of the shaded region is, shaded region is one six two zero point five centimetre square. Clear है? इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? ठीक है स्टूडेंट, अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं स्टूडेंट।
अब यहाँ पे दे रखा है इलेवेंथ क्वेश्चन में दे रखा है ऑन अ स्क्वायर, ठीक है, हैंडकरचीफ्स नाइन सर्कुलर डिजाइन दे रखा है। यहाँ पे देखो नाइन सर्कुलर डिजाइन दे रखा है, one two three four five six seven eight nine, ऐसे नाइन सर्कुलर डिजाइन दे रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे रखा है design of each seven centimetre, देखो रेडियस कितना है हमारे पास, सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है। Find the area of the remaining portion of handkerchief. तो हम क्या काम करेंगे, रिमेनिंग पोर्शन ऑफ हैंकरचीफ मतलब जो रिमेनिंग पोर्शन बच रहा है डिजाइनिंग के अलावा उसका हमें बताना है। तो कैसे देखो कौन कौन सा पोर्शन बता, this one portion, this one portion, this one portion, this one portion, ये सारे पोर्शन का एरिया बताना है। तो क्या काम करेंगे, पूरे स्क्वायर से हम एरिया ऑफ सर्कल माइनस कर देंगे, जो डिजाइनिंग वाले पोर्शन उसको माइनस करना पड़ेगा। इतनी बात समझ में आ रही है? ये जो हमने डॉटेड बनाए हैं रेड कलर से उसको हमें माइनस करना होगा स्टूडेंट। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है? तो बहुत आसान है स्टूडेंट। एरिया ऑफ, तो देखो फाइनली हम लिख सकते हैं एरिया ऑफ, क्या बोल रखा है, area of remaining portion of the handkerchief. तो देखो क्या हो जाएगा, area of, area of, area of the remaining, remaining portion of, portion of, of the shape कितना हो जाएगा, area of square, area of, area of square minus area of circle, area of, area of circle, और ऐसे कितने सर्कल हैं, इंटू नाइन कर देंगे। एरिया ऑफ वन सर्कल ऐसे लिख सकते हैं, area of one circle, area of one circle और इंटू नाइन कर देंगे तो हमारा रिमेनिंग पोर्शन का निकल जाएगा। बहुत आसान है स्टूडेंट, कुछ है नहीं इसमें तो, ठीक है। अब यहाँ पर जानने की जरूरत है हमारे पास, तो ये कितना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर रखा स्क्वायर, अब इसका देखो डायमेंशन पता करना होगा स्टूडेंट। अब देखो यहाँ पर डायमेंशन देखो, रेडियस कितना रखा है, सेवन सेंटीमीटर दे रखा है, तो मतलब ये रेडियस कितना दे रखा है सेवन, तो डायमीटर कितना हो जाएगा, देखो रेडियस कितना दे रखा है हमारे पास सेवन सेंटीमीटर, तो डायमीटर कितना हो जाएगा, डायमीटर ट्वाइस ऑफ रेडियस, मतलब डायमीटर हो जाएगा सेवन, फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। डायमीटर जो होगा फोर्टीन सेंटीमीटर, मतलब ये जो डायमीटर होगा यहाँ से यहाँ तक, ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, दिस वन ये फोर्टीन हो गया, यहाँ से यहाँ तक की फोर्टीन हो गया, और यहाँ से यहाँ तक की फोर्टीन हो गया, तो फोर्टीन, तो ये फोर्टीन फोर्टीन, तो साइड स्क्वायर के साइड कितना हो जाएगा, फोर्टी टू हो जाएगा, क्योंकि ये फोर्टीन, फोर्टी टू सेंटीमीटर हो जाएगा। साइड ऑफ़ लेंथ कितना हो जाएगा? स्क्वायर का साइड कितना हो जाएगा? फोर्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। ए इक्वल टू कितना हो जाएगा? फोर्टीन सेंटीमीटर हो जाएगा। क्लियर? और रेडियस तो ऑलरेडी हमें दे रखा है स्टूडेंट, क्लियर है? एक काम करते हैं, यहाँ पर पुट कर देंगे तो साइड एरिया ऑफ़ स्क्वायर कितना होता है? साइड का स्क्वायर, साइड का square minus nine time area of the circle क्या होगा? पाई आर का स्क्वायर। क्लियर है? साइड हमने कितना कैलकुलेट किया? 42 सेंटीमीटर, तो 42 का square minus nine into pi हम कितना यूज़ करेंगे? देखो पाई की वैल्यू नहीं दिया है तो इसलिए हम क्या करेंगे? 22 बाई सेवन यूज़ करेंगे। और रेडियस कितना हमारे पास? सेवन का स्क्वायर। क्लियर है? इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट? बहुत आसान है स्टूडेंट, कुछ है नहीं। अब यहाँ पे देखो 42 का स्क्वायर अगर हम करते हैं कितना आएगा? देखो 42 इंटू फोर्टी टू कर लो, ये आ जाएगा आपका 42 इंटू फोर्टी टू आ जाएगा 1764 आ जाएगा। क्लियर है? आप करके देखिए स्टूडेंट, यही आएगा। तो यह आ गया 1764 आ गया। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? 1764, ठीक है, 1764 minus nine into twenty two by seven, और सेवन का स्क्वायर है तो सेवन इंटू सेवन हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया, ठीक है। तो यह आ जाएगा one seven six four minus nine, twenty two में से सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा? वन फिफ्टी फोर आ जाएगा, वन फिफ्टी फोर। तो ये आ जाएगा वन सेवन सिक्स फोर। अब क्या काम करेंगे? Nine into one fifty four करेंगे तो कितना आ जाएगा student? Nine into one fifty four आ जाएगा हमारा वन थ्री, देखो करके देख लेते हैं, one fifty four into nine कर लेंगे तो ये आ जाएगा आपका one three eight six, one three eight six करके देखिए स्टूडेंट यही आएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। वन थ्री, देखो एक बार चेक कर लेते हैं, one three one three eight six, ठीक है, वन थ्री एट सिक्स आ गया। क्लियर है? अब इसमें से क्या माइनस कर लो, one seven six four minus one three eight six, one seven six four, one seven six four, one three eight six कितना आ जाएगा? तो ये आ जाएगा आपका थ्री सेवेंटी एट आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री सेवेंटी एट आ गया। और ये क्या है? सेंटीमीटर स्क्वायर है, क्योंकि यहाँ पर देखो जो एरिया होगा सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा। तो फाइनली हमारे पास जो आ गया आंसर, तो ये हमारे पास फाइनली आंसर आया स्टूडेंट, क्लियर है? ये देखो ये हमारा फाइनली आंसर आ गया, ठीक है। तो हमारे पास लास्ट में लिख देंगे therefore, therefore, therefore the area of the area, area of the remaining, remaining portion of, portion of the handkerchief is 378 centimetre square, 378 centimetre square. Clear है स्टूडेंट, इतनी बात समझ में आ रही है? तो फाइनली हमारे पास आंसर आ चुका है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ रही है। तो ऐसे ही आपको पेपर में भी सिस्टमेटिक वे में सॉल्व करना है स्टूडेंट। क्लियर है, इतनी बात समझ में आई। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं स्टूडेंट। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या दे रखा है स्टूडेंट, देखो ध्यान से। क्वेश्चन नंबर 13 है, इन फिगर 12.31 स्क्वायर दे रखा है, square O A B C, O A B C, ये क्या हमारे पास स्क्वायर दे रखा है, ठीक है। Is inscribe in the quadrant, मतलब ये जो हमारा पूरा दे रखा है क्वाड्रेंट दे रखा है। ओ ए इक्वल टू कितना है, ओ ए हमारे पास कितना है, 20 सेंटीमीटर है। ये दे रखा है कितना है, 20 सेंटीमीटर दे रखा है। क्लियर है। Find the area of the shaded region. तो देखो क्लियर कट दिख रहा है स्टूडेंट, शेडेड रीजन का एरिया जो होगा क्या होगा, area of the shaded region directly लिख सकते हैं, area of, area of shaded region, थोड़ा सा इधर से करते हैं तो क्या हो जाएगा, area of shaded region, 1 minute, area of shaded region, shaded region क्या होगा, area of quadrant, area of, area of quadrant minus area of, area of square. Clear है, मतलब पूरे क्वाड्रेंट में से अगर एरिया ऑफ स्क्वायर माइनस कर दिया तो निकल सकता है। तो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट कितना होता है, 1/4 of area of circle, 1/4 of area of circle. Clear है। और एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, साइड का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर, ठीक है। तो 1/4 ऑफ एरिया ऑफ सर्कल और साइड का स्क्वायर, साइड हमारे पास क्या है, स्क्वायर का साइड कितना है, 20 दे रखा है, 20 का स्क्वायर दे रखा है। क्लियर है, इतनी बात समझ। बट हमें रेडियस नहीं पता है स्टूडेंट, तो रेडियस हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो देखो रेडियस के लिए हमें क्या काम करना होगा, ध्यान देना स्टूडेंट, रेडियस हमें कैसे मिलेगा। अब यहाँ पर ध्यान दो, रेडियस के लिए हम क्या काम करेंगे। देखो अगर हम यहाँ पर ये बात करें कि अगर इसको ड्रॉ कर दें, ठीक है, ये, ठीक है, ये 90 डिग्री होगा, कम कि हमारे पास जो क्वाड्रिलेटरल है, quadrilateral O A B C, O A B C is a, is a square, is a square. Square मतलब ईच वर्टेक्स पर जो एंगल होगा 90 डिग्री होता है, ठीक है, मतलब ये एंगल 90 डिग्री होगा। क्लियर है। तो देखो ये 20 है तो ये भी 20 डिग्री, 20 सेंटीमीटर होगा। क्यों? क्योंकि स्क्वायर के ऑल साइड क्या होंगे, इक्वल होंगे, मतलब ए ओ ए ओ, देखो O A A B, B C and O C, ये हमारे पे क्या ट्वेंटी सेंटीमीटर होगा, मतलब ऑल साइड्स इक्वल होते हैं स्क्वायर के, और ईच एंगल कितना होता है नाइन्टी डिग्री होता है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम क्या काम कर सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पर हम राइट, राइट एंगल ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट से हम डायगोनल निकाल सकते हैं। और डायगोनल एज क्या काम कर रहा है, रेडियस का काम कर रहा है। क्वाड्रेंट का क्या काम कर रहा है, रेडियस का काम कर रहा है। इतनी बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर देखो ध्यान से, तो ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना पड़ेगा स्टूडेंट, जिससे ये डायगोनल है, ये, ये डायगोनल क्या काम कर रहा है, रेडियस का काम कर रहा है, देखो, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या काम कर रहा है, देखो ये ट्वेंटी हो गया, ये ट्वेंटी हो गया, तो in triangle, in triangle O A B, ठीक है, एंगल ए कितना है नाइन्टी डिग्री, तो पाइथागोरस थ्योरम यूज कर सकते हैं। तो क्या होगा, ओ बी का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, ओ ए का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर, क्लियर है। ओ बी का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, ओ ए का स्क्वायर प्लस ए, तो ये क्या होगा ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा ओ बी का स्क्वायर हो गया। तो ओ बी इक्वल टू कितना हो गया, O B twice of twenty का स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं, ट्वाइस ऑफ ट्वेंटी का स्क्वायर। अब यहाँ पर देखो जो ओ बी आएगा, यहाँ पर ओ बी का स्क्वायर ट्वाइस ऑफ ट्वेंटी का स्क्वायर, मतलब ओ बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, अंडर रूट ट्वेंटी का स्क्वायर, तो एक ट्वेंटी का स्क्वायर बाहर आ जाएगा, मतलब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं टू इंटू ट्वेंटी, ध्यान से, तो ये आ जाएगा आपका two into twenty into twenty, एक ट्वेंटी बाहर आ जाएगा, तो ये आ जाएगा टू। तो ओ बी इक्वल टू कितना आ गया हमारे पास, ट्वेंटी रूट टू सेंटीमीटर। तो हमारे पास जो डाइम रेडियस हो गया, ओ बी जो हो गया ट्वेंटी रूट टू सेंटीमीटर हो गया। तो रेडियस ऑफ क्वाड्रेंट कितना हो गया, radius of quadrant twenty root two centimetre square centimetre हो गया। इतनी बात समझ में आ रही है स्टूडेंट, क्लियर है? आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया। तो अब हम डायरेक्ट इस फॉर्मूले में पुट कर सकते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो हमें पता चल गया कैसे कैलकुलेट करना है स्टूडेंट। तो वन बाई टू, देखो वन बाई फोर। अब देखो पाई की वैल्यू क्या यूज कर सकते हैं, देखो यहाँ पर दे रखा है स्टूडेंट थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है, और रेडियस कितना है ट्वेंटी रूट टू का स्क्वायर दे रखा, और ये ट्वेंटी का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, फोर हंड्रेड आ जाएगा, क्लियर है। तो ये आ जाएगा one by four into three point one four, three point one four को क्या लिख सकते हैं, three one four divide by hundred, ठीक है, और ट्वेंटी रूट टू और ये ट्वेंटी रूट टू हो जाएगा माइनस फोर हंड्रेड, तो ये आ जाएगा आपका, देखो देखो twenty three one four divide by four hundred, और ये देखो ट्वेंटी रूट टू, देखो ट्वेंटी Twenty root two into twenty root two तो कितना हो गया? ट्वेंटी ट्वेंटी कितना हो गया? फोर हंड्रेड हो गया, ठीक है? Into root two root two कितना हो गया? टू हो गया। इतनी बात समझ में आई? क्लियर है? तो ये आ जाएगा आपका स्टूडेंट, देखो twenty twenty into four hundred, ठीक है? Into root two root two two हो जाएगा। क्लियर है? और फोर हंड्रेड आ गया। अब देखो फोर हंड्रेड से फोर हंड्रेड कैंसिल, ठीक है? इतनी बात समझ में थ्री वन टू और ये कितना हो जाएगा? सिक्स टू एट हो जाएगा, सिक्स टू एट हो जाएगा, माइनस फोर हंड्रेड। तो यहाँ क्या है? सिक्स टू एट में से फोर हंड्रेड माइनस करेंगे, टू टू एट आ जाएगा, two two eight centimetre square. Clear है स्टूडेंट? इतनी बात समझ में आ रही? तो हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया आ चुका है, ठीक है? ये हमारे पास शेडेड रीजन का एरिया आ चुका है student, this one, one minute. तो ये आ गया हमारे पास, ठीक है? शेडेड रीजन का एरिया आ गया टू टू एट आ जाएगा। तो हम फाइनली लिख सकते हैं student, therefore, therefore area of the shaded region, therefore area of the area of shaded region is two two eight two two eight centimetre square. Clear है स्टूडेंट? इतनी बात समझ में आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया। तो एरिया ऑफ शेडेड रीजन कितना आ गया हमारा finally? Two two eight centimetre square. Clear है स्टूडेंट? ये आ जाएगा आपका two two eight centimetre square, ठीक है? तो अब यहाँ पर देखो, आई थिंक सब बच्चों को समझ में आ गया कैसे कैलकुलेट करना है स्टूडेंट। तो देखो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, ये हमारे पास हो जाएगा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है, ठीक है? ये हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्वेल्व क्वेश्चन है। तो ये स्टूडेंट एज ए होमवर्क इसको सॉल्व करके देखिए, ठीक है? ये आपके लिए होमवर्क के लिए मैं दे रहा हूँ होमवर्क, ठीक है? इसको सॉल्व कर देखिए, अदरवाइज मैं नेक्स्ट लेक्चर में इसको डिस्कस करूंगा स्टूडेंट, ठीक है? ये ट्वेल्व क्वेश्चन है, तो ट्वेल्व क्वेश्चन नहीं डिस्कस, थर्टीन क्वेश्चन डिस्कस किया, तो ट्वेल्व क्वेश्चन एज ए होमवर्क करिए आप। क्लियर स्टूडेंट? तो ठीक है स्टूडेंट, आज के लेक्चर में इतना रहना है, बाकी का रिमेनिंग क्वेश्चन हम आने वाले वीडियो लेक्चर में बात करेंगे, ठीक है स्टूडेंट? Okay, thank you.